नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, एलटी गणित को लेकर हमने एक विशेष सीरीज चलाई है जिसमें हम आपको टॉपिक वाइज एमसीक्यू प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो दोस्तों, आज इसी क्रम में हम आपके लिए COORDINATE GEOMETRY टॉपिक लेकर आए हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। इसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, टू डी और थ्री डी में। टू डी में ज़्यादातर जैसे straight line and pair of straight line, इसके अलावा कोनिक्स के क्वेश्चन आते हैं, जबकि थ्री डी में straight line, plane, cone, sphere, इनके क्वेश्चन दोस्तों आते हैं। तो आज हम दोस्तों स्ट्रेट लाइन एवं पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू लेकर आए हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये एमसीक्यू हैं, इनको ध्यान से देखिएगा, पूर्व एग्जाम में ये दोस्तों आ चुके हैं। इसके अलावा इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा उन लोगों को जो कि मैथमेटिक्स सब्जेक्ट को लेकर तैयारी कर रहे हैं, चाहे एनडीए की, चाहे आईआईटी जेईई की, चाहे ट्वेल्थ बोर्ड के एग्जाम की। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन है two mod x plus three mod y less than equal to six के द्वारा एक्स वाई समतल में घिरा हुआ क्षेत्रफल होगा। The area in X Y plane enclose by two mod x plus three mod y less than equal to six. ठीक है, आपको देखिए सबसे पहले यहाँ पर दे रखा है भाई एक्स वाई प्लेन। अगर एक्स वाई प्लेन का मतलब क्या है कि x is greater than equal to zero और y is greater than equal to zero. आप यहाँ पर ध्यान में रखें कि आपको एक्स वाई प्लेन में दिया हुआ है, यानी कि आपका ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है। ठीक है, तो इसका मतलब है कि इस केस में आपका मॉड एक्स है वो आपका बराबर एक्स हो जाएगा, इसी तरह से मॉड वाई बराबर आपका हो जाएगा वाई। ठीक है, क्योंकि दोनों के दोनों पॉजिटिव होंगे। तो इस तरीके से आप इसको two x plus three y less than equal to six लिख सकते हैं। ठीक है ना, अब आपको क्या करना है, इसका एरिया को ड्रॉ करना है। अब आप एरिया को ड्रॉ करने से पहले आप ये जो इनक्वालिटी है ना, इसको इक्वालिटी में कन्वर्ट कर दीजिए। तो two x plus three y बराबर हो जाएगा सिक्स। ठीक है, यहाँ तक तो कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अब मैं एक काम करूँगा, ये आपकी एक स्ट्रेट लाइन बन चुकी है। एक स्ट्रेट लाइन की को अगर आप ड्रॉ करते हैं तो कैसे निकालते हैं, पहले आप एक्स बराबर जीरो रखते हैं। अगर एक्स बराबर जीरो रखेंगे तो दोस्तों वाई बराबर कितना आ जाएगा, थ्री टू जा होता है सिक्स। ठीक है ना, तो पहले तो आपके कोऑर्डिनेट आ गए कितने, जीरो कॉमा टू। ओके, इसी तरह से आप क्या करेंगे, अब यहाँ पर y बराबर जीरो रखेंगे। y बराबर जीरो रखने पे देखिए x बराबर आ जाएगा थ्री। ठीक है, तो यानी इसके कोऑर्डिनेट हो गए थ्री कॉमा जीरो। ठीक हो गया, अब हमारे लिए टास्क बहुत ईजी हो गया। तो हम इसको कैसे करेंगे, देखिए हमें क्या करना है, इस तरह से ड्रॉ करना पड़ेगा। ये आपका x है, ये आपका y है। इसी प्लेन के अंदर आपको बोल रहा है कि इसी प्लेन के अंतर्गत, यानी एक्स वाई प्लेन यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंतर्गत जो आपको एरिया निकालना है। तो आप देखिए, अगर सपोज करो ये आपका थ्री कॉमा जीरो है और ये अगर आपका जीरो कॉमा टू है, ठीक है भाई, तो ये आपकी क्या है दोस्तों, एक स्ट्रेट लाइन है। ठीक, अब आपसे कह रहा है कि यहाँ पर एक्चुअल जो एरिया है वो तो हमने इसको इनइक्वालिटी को इक्वालिटी माना था भाई, two x plus three y less than equal to six माना है। तो less than equal to six मतलब आपसे कह रहा है कि भाई two x plus three y की जो वैल्यू है less than equal to six कब होगी। तो इसको निकालने का बहुत ईजी तरीका होता है। हम क्या करते हैं इसमें, देखिए दोस्तों, हम क्या करते हैं यहाँ पर एक्स और वाई की जगह पर जीरो रख देते हैं। ठीक है, इसको बहुत ईजी होता है तरीका निकालने का। आप इसकी जगह पर जीरो जीरो रख दो, देखिए तो क्या आएगा भाई, जीरो आएगा। तो क्या zero is less than equal to six होता है? ऑफकोर्स होता है, zero less than equal to six होता है। तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि जो आपका ये नीचे वाला यानी कि ये एरिया, ये वाला एरिया आपका सही है, ये रीज़न आपको निकालना है, ठीक है ना। निकालने का तरीका यही होता है दोस्तों। हम क्या करते हैं, ओरिजिन को रखते हैं। अगर लेस देन इक्वल टू सिक्स आ रहा है तो सेटिस्फाई कर रहा है तो ठीक है, अगर नहीं सेटिस्फाई कर रहा है तो ऊपर वाला रीजन होता है, तो ये वाला रीजन होता है, ठीक है। इस तरीके से हम इसको निकालते हैं। तो देखिए आपके सामने क्या बन गया, एक ट्रायंगल बन गया, एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। अब राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, हाफ बेस इंटू हाइट, ठीक है। अब बेस कितना है इसका दोस्तों, थ्री, और इसकी हाइट कितनी दिख रही है साफ साफ टू, तो थ्री इंटू टू, तो टू से टू काट दो तो कितना आ गया दोस्तों, थ्री स्क्वायर यूनिट, है ना। तो इस तरीके से आप इसको निकाल सकते हैं। तो इस तरह से देखा जाए तो दोस्तों इसका पहला वाला ऑप्शन ए इज राइट. इसके बाद देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, यदि zero zero three comma pi by two और three comma pi by six एक त्रिभुज के शीर्षों के ध्रुवीय निर्देशांकों यानी कि पोलर कोऑर्डिनेट्स हैं, देन तो त्रिभुज क्या होगा भाई। एक आपका राइट एंगल ट्रायंगल है यानी कि समकोणीय त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है, समबाहु त्रिभुज है, या फिर इनमें से कोई नहीं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको क्या दे रखी है, ये है पोलर कोऑर्डिनेट। पोलर कोऑर्डिनेट यानी आर कॉमा थीटा की टर्म में जब आपको रेडियस और एंगल दिया होता है तो तब आपके क्या होते हैं, पोलर कोऑर्डिनेट होते हैं। हम किस पे डील करते हैं हमेशा, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में, जब आपको एक्स और वाई दिया होता है, ठीक है ना। तो आप इसको क्या करेंगे, एक्स और वाई के टर्म में कन्वर्ट करने का प्रयास करेंगे। देखिए आपको पता होना चाहिए भाई एक्स बराबर होता है आर कॉस थीटा, ठीक है, वाई बराबर होता है आर साइन थीटा। बस यहाँ से हमने इसको निकालना है, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, ट्रायंगल ड्रॉ कर देता हूँ। ये आपका ए है, ये बी है, ये सी है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, ए के कोऑर्डिनेट माना, सपोज करो इसको मान लेते हैं जीरो कॉमा जीरो, किसके टर्म में, पोलर में है, ठीक है। ये है three comma pi by two and C वाला है three comma pi by six, ठीक हो गया। अब आप एक काम करेंगे, इसको किस में कन्वर्ट करेंगे आप दोस्तों, इसको कन्वर्ट करेंगे आप अपने आप ही किसमें, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको कन्वर्ट करता हूँ। देखिए कैसे करेंगे, मैंने ट्रायंगल बना रखा है तो मैं आप यहाँ पर सीधे सीधे इसको कर लेता हूँ, ठीक है। भाई देखिए ए है तो पहला आपका कितना है जीरो जीरो, यानी कि रेडियस जीरो और आपका एंगल भी जीरो। तो आप बताइए एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, जीरो आएगी, क्योंकि यहाँ पर आप जीरो रखेंगे तो जीरो आ जाएगा। इसी तरह से ये भी कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। अब बी के कोऑर्डिनेट निकालिए, बी के कोऑर्डिनेट क्या आएंगे दोस्तों बताइए, three comma pi by two, यानी थ्री आपकी रेडियस है और थीटा कितना है, पाई बाई टू है, ठीक है भाई। तो आपको मैं एक्स निकाल के दिखाता हूँ भाई, एक्स कितना होगा, देखिए three cos pi by two, three cos pi by two of course कितना होगा, जीरो होगा, ठीक है। इसके अलावा बताइए वाई क्या होगा, वाई होगा आपका कितना, three sine pi by two, three sine pi by two actually कितना होता है, थ्री होता है, तो यानी इसका कोऑर्डिनेट आपका कितना आ गया, थ्री आ गया, ठीक है। इसी तरह से आप क्या कर सकते हैं, आप इसके कोऑर्डिनेट निकालेंगे सी के, ठीक है भाई, सी के कोऑर्डिनेट निकालिए। अब सी के कोऑर्डिनेट क्या होंगे आपके, three comma pi by six है। इसका मतलब कितना है दोस्तों, इसका मतलब ये है कि आर बराबर आपका कितना है, आर बराबर है थ्री और थीटा बराबर है पाई बाई सिक्स। ठीक हो गया। तो पहला वाला क्या होगा, three cos pi by six. अब three cos pi by six कितना होगा दोस्तों, थ्री बाई टू। ठीक है भाई, और three sine pi by six यानी कितना हो जाएगा, three, three cos pi by six, three cos pi by six होगा, सॉरी ये होगा थ्री कॉस पाई बाई सिक्स यानी three root three by two है, मैंने गलत लिख दिया, three root three by two. और three sine pi by six मतलब कितना हो जाएगा, थ्री पर। ठीक हो गया, इस तरीके से लिख लेंगे। ठीक है भाई, कॉस पाई बाई सिक्स कितना होता है, रूट थ्री बाई टू होता है ना। बस अब आपको मिल गए कोऑर्डिनेट, मिल गए आपके। ये देखिए ये किस में कन्वर्ट हो गए, ये कन्वर्ट हो गए ना, ये इसमें आपके एक्स वाई में कन्वर्ट हो गए। तो बस आप क्या करिए, इनके बीच की डिस्टेंस निकाल लिए। अब डिस्टेंस कैसे निकालते हैं, डिस्टेंस फार्मूला से निकालते हैं। तो चलो डिस्टेंस फार्मूला लगा देते हैं, देखिए कैसे करेंगे। अब आप डिस्टेंस निकालिए, कैसे निकालेंगे, पहले आप निकालिए मॉड ए बी। ठीक है भाई, मॉड ए बी क्या होता है भाई बताइए, under root x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। ठीक है भाई, तो हो जाएगा जीरो माइनस जीरो का square plus three minus zero का स्क्वायर। ठीक है, दैट इज़ थ्री. तो ए बी की वैल्यू थ्री आ गई। इसी तरह से आप निकालिए बी सी की वैल्यू, बी सी की वैल्यू निकालते हैं। चलो बी सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी दोस्तों, ये हो जाएगा भाई थ्री रूट थ्री का whole square plus three by two minus three का होल स्क्वायर। यस, तो देखिए क्या आता है, यहाँ पर आ जाएगा, ये हो जाएगा सत्ताईस बट्टे चार प्लस ये हो जाएगा छः, छः में से तीन या तीन, तो थ्री बाई टू ही है, तो यानी कितना हो जाएगा दोस्तों, नौ बट्टे चार। ठीक है भाई, नौ बट्टे चार, सही किया है मैंने, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों कितना आ जाएगा, सत्ताईस और नौ कितना हो गया दोस्तों, छत्तीस बट्टे चार, और चार नमा कितना होता है छत्तीस, तो फिर से कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। ओके, तो आप देख सकते हैं कि फिर से तीन आ गया। अब इसके बाद अगले क्या रह गए कोऑर्डिनेट, बी सी रह गया, नहीं ए सी रह गया। तो अब ए सी निकालिए, ए सी का मतलब कितना हो जाएगा, ए सी का मतलब कितना हो जाएगा, ए सी में तो एक तो जीरो जीरो, एक दूसरा आपका three root three by two और थ्री बाई टू है। तो ये भी देखिए दोस्तों three root three by two का whole square plus three by two का होल स्क्वायर, यही आएगा। तो ये फिर से कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि भाई ए सी बी सी और ए बी तीनों बराबर आ गए, ठीक है ना। तो A C B C C A या जो भी आप कहो, ए सी बी सी या जो भी आप कहो, ठीक है ना, इस तीनों के तीनों आपके क्या आ गए बराबर है, A B B C C A तीनों के तीनों बराबर आ गए। तो ये दोस्तों कौन सा वाला ट्रायंगल होगा बताइए, ये आपका क्या होगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये इसका जो राइट आंसर है वो कितना होगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो यहाँ पर से आप देखें तो ये दोस्तों क्या होगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल होगा। तो सी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, the extremities of diagonal of parallelogram are the point three comma minus four and minus four comma five. If the third vertex is minus two comma one then the fourth vertex is, आपको बताना है, ठीक है ना। देखिए दोस्तों आपसे कह रहा है कि three the extremities of diagonal of parallelogram. देखिए सबसे पहले आप एक पैरेललोग्राम बनाइए, ये पैरेललोग्राम है, ठीक है। इसके बाद आपसे कह रहा है कि एक्सट्रीमिटी जो इसके कोने हैं ना ये, इनके आपको कोऑर्डिनेट दे रखे। लेट इसको मैं ए मानता हूँ, बी मानता हूँ, सी मानता हूँ, डी मानता हूँ, ठीक है। अब आप देखिए आपको ए का जो कोऑर्डिनेट है दोस्तों वो दे रखा है थ्री कॉमा माइनस फोर, ठीक है, और इसका दे रखा है माइनस सिक्स कॉमा फाइव, ठीक हो गया। अब आपसे कह रहा है कि थर्ड वर्टेक्स, थर्ड वर्टेक्स ये है आपका माइनस टू कॉमा वन, ठीक हो गया। देन आपको फोर्थ वर्टेक्स निकालना है, यानी ये वाला निकालना है। अब आप सबसे पहले देखिए इसमें आप एक कॉन्सेप्ट ध्यान में रखिए, जो डायगोनल पैरेललोग्राम के होते हैं वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। बस मैंने काम करना है, इसको ज्वाइन कर देना है। तो ये आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, बाइसेक्ट करेंगे, यानी ये और ये बराबर होगा और ये और ये आपका बराबर होगा, ठीक है। ये चीज़ को आपने ध्यान में रखना है, यानी कि ये वाला जो ओ पॉइंट है ये इन दोनों का बी और डी का मिड पॉइंट है, बी डी का मिड पॉइंट है। सिमिलरली जो ओ, ओ है वो आपका ए सी का भी मिड पॉइंट है। तो बस आपको क्या करना है, यहाँ पर मिड पॉइंट जो कोऑर्डिनेट निकालते हैं ना उसका फ़ायदा उठा देना है बस, और क्या करना है इसमें, और कुछ है ही नहीं इसमें करने के लिए, ठीक। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप देखिए, मैं थोड़ा सा इसको इधर कर लेता हूँ, तो बस अब आपके लिए सिंपल हो जाएगा ये क्वेश्चन करना, ठीक है। तो देखिए अब आप सबसे पहले क्या निकालिए, ओ के कोऑर्डिनेट निकालिए, ओ के कोऑर्डिनेट निकालिए फ्रॉम इधर साइड से, एसी की तरफ से। तो देखिए ओ के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे दोस्तों, ये हो जाएगा three minus six by two, ठीक है, और ये हो जाएगा minus four plus five by two, okay, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर से देखिए दोस्तों क्या आ जाएगा, यहाँ पर से आ जाएगा, देखिए ये आ जाएगा minus three by two comma one by two, ठीक हो गया। इसी तरीके से आप क्या करिए, दूसरी साइड से निकालिए, दूसरी साइड से हम निकालेंगे इसको। देखिए मैं एक काम करता हूँ, जो डी है, डी के कोऑर्डिनेट में मान लेता हूँ एक्स कॉमा वाई, मान सकता हूँ। तो अब एक्स कॉमा वाई मैं मान लेता हूँ, तो यहाँ से मैं ओके कोऑर्डिनेट निकालने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए ओके कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे, देखिए पहला वाला क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x minus two by two और y plus one by two, ठीक है ना, x minus two by two और y plus one by two. तो देखिए x minus two by two, तो ये होगा बराबर x, x minus two by two और दूसरा कितना होगा y plus one by two, ठीक है भाई। इस तरीके से हम इसको निकाल सकते हैं। देखिए ओ के कोऑर्डिनेट दोनों साइड से, ठीक, तो इसका मतलब ये दोनों बराबर होने चाहिए, क्यों भाई, होने चाहिए नहीं होने चाहिए, ठीक है, ये दोनों के दोनों आपके बराबर होने चाहिए। आप देख सकते हैं x minus two by two और y plus one by two. तो अगर ये दोनों बराबर होंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा बताइए, x minus two by two बराबर हो जाएगा माइनस थ्री बाई टू, ठीक है, और y plus one by two बराबर हो जाएगा वन बाई टू। टू से टू कटा, ठीक है, यहाँ से टू से टू कटा, तो बताइए क्या आ जाएंगे इसके कोऑर्डिनेट। देखिए ये हो जाएगा x बराबर हो जाएगा माइनस वन और y बराबर हो जाएगा ज़ीरो, ठीक। तो कोऑर्डिनेट क्या आ जाएंगे दोस्तों, माइनस वन कॉमा ज़ीरो। तो माइनस वन कॉमा ज़ीरो इसका राइट आंसर है, ठीक है ना। तो इस तरह से देखा जाए तो कौन सा वाला ऑप्शन सही बैठता है, बी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, the foot of perpendicular from alpha beta gamma on Y axis. काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, देखिए देखिए देख सकते हैं आप, पूर्व परीक्षा में आया हुआ है। तो देखिए किस तरीके से इसको करेंगे, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। आपके पास ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, आपको क्या निकालना है, the foot of perpendicular from alpha beta gamma. देखिए सपोज करो ये अल्फा बीटा गामा है, ठीक है भाई, अल्फा बीटा गामा है, तो आपको क्या निकालना है, फुट ऑफ परपेंडिकुलर निकालना है। तो देखिए दोस्तों अगर आप यहाँ से परपेंडिकुलर निकालेंगे, देखिए अगर आप सिर्फ टू डी में देखिए, टू डी में क्या होता है, देखिए अगर सपोज करो ये अल्फा और ये बीटा है, तो देखिए ये आपका क्या होता है, इस तरह से हम निकालते हैं, ठीक है, ये आपका अल्फा होता है, ये आपका बीटा होता है, होता ही नहीं होता है, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप इस डिस्टेंस को मेज़र करेंगे तो ये आपकी अल्फ़ा होती है, ये आपकी कितनी होती है, बीटा होती है, ठीक है ना। तो आपने क्या करना है, इस फुट ऑफ परपेंडिकुलर यानी इसको निकालना है। तो आप देखिए अगर इसके कोऑर्डिनेट अल्फ़ा बीटा गामा है तो ये आपकी डिस्टेंस कितनी होगी, डेफिनेटली बीटा होगी, ठीक है ना। और अगर ये वाई एक्सिस पे है तो बाकी कोऑर्डिनेट ऑफकोर्स क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे, तो जीरो बीटा जीरो, ये इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है ना। अगर आपसे बोलता है कि भाई एक्स पे, तो अगर ये डिस्टेंस देखते तो ये कितनी होती है, अल्फा होती है, और बाकी क्या हो जाते, जीरो हो जाते, तो अल्फा जीरो जीरो होता। इस तरीके से हम निकालते हैं, ठीक है ना। तो आप इस चीज़ को समझिए कि हम इसको किस तरीके से फाइंड आउट करते हैं, ठीक। अगर आप वाई एक्सिस से, अगर आप कोई कहता है कि भाई परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालो, तो अगर आप वाई एक्सिस से अगर आप परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालते हो तो किस तरीके से निकालते हैं, किस तरीके से निकालते हैं, जैसे कि हम यहाँ से निकालते हैं। देखिए अगर आप ये वाई एक्सिस है तो वाई एक्सिस से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होती है वो किस तरीके से निकाली जाती है, अल्फा निकाली जाती है। तो इसी तरीके से हम दोस्तों इसको निकालते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपसे क्या पूछा जा रहा है कि फुट ऑफ परपेंडिकुलर, यानी जो परपेंडिकुलर है उसके फुट के कोऑर्डिनेट क्या है, ठीक, ये इसका मतलब है। तो यहाँ पर जो इसके कोऑर्डिनेट होंगे वो कितना होगा आपको क्योंकि पता है, देखिए अगर जो वाई है, बीटा है, जो बीटा है वो आपका वाई एक्सिस पे इतना ही आपका वेरी किया है, मतलब वाई डिस वाई पर इतनी डिस्टेंस ये चला है, तो भाई सीधी सीधी बात है बाकी के जो दो कोऑर्डिनेट है वो जीरो हो जाएंगे, तो भाई जीरो बीटा जीरो इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बस आपको समझाने के लिए मैंने ये सब किया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, किसी त्रिभुज के शीर्ष zero comma three minus three comma zero तथा आपके थ्री कॉमा ज़ीरो हैं तो लंब केंद्र के निर्देशांक हैं। The vertex of triangle are zero comma three minus three comma zero and three comma zero, the coordinate of its orthocentre are. देखिए ऑर्थो सेंटर से आप क्या समझते हैं, पहले आप ये समझ लीजिए ऑर्थो सेंटर का मतलब क्या होता है। ये आपका ट्रायंगल है ए बी सी, ओके, तो इसका ऑर्थो सेंटर का मतलब ये है कि मैं यहाँ से एक परपेंडिकुलर डालूंगा, यहाँ से एक परपेंडिकुलर डालूंगा और यहाँ से एक परपेंडिकुलर डालूंगा, ठीक है। तो ये परपेंडिकुलर जहाँ पर मीट करेंगे उसी को हम क्या बोलते हैं, ऑर्थो सेंटर बोलते हैं, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि आप तीनों वर्टिक्स से सामने वाली जो भुजा है उस पर लंब डालेंगे, परपेंडिकुलर डालेंगे, जहां पर ये तीनों के तीनों मिलेंगे उस इंटरसेक्शन पॉइंट को ही ऑर्थो सेंटर बोला जाता है। राइट एंगल ट्रायंगल के केस में, राइट एंगल ट्रायंगल के केस में जो ये वाला वर्टिक्स होता है ए बी सी, जिस पर आपका 90 डिग्री एंगल बनता है, यही आपका क्या होता है दोस्तों, क्या होता है आपका ऑर्थो सेंटर होता है, यानी बी ऑर्थो सेंटर होता है। आप देख सकते हैं क्योंकि देखिए यहाँ से एक परपेंडिकुलर डाला, यहाँ से परपेंडिकुलर डाला और यहाँ से आपका एक परपेंडिकुलर डाला, तो इसका इन दोनों का तो परपेंडिकुलर आपस में इसी पॉइंट पर मीट करेगा, तो आप देख सकते हैं। तो राइट एंगल ट्रायंगल के केस में जो वर्टिक्स वाला जो पॉइंट होता है जहां पर 90 डिग्री एंगल बनता है वही आपका क्या होता है दोस्तों, ऑर्थो सेंटर होता है। तो बस इसी कॉन्सेप्ट का हमने दोस्तों यहाँ पर फायदा उठाना है। तो देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। देखिए आपको यहाँ पर सबसे पहले क्या दिया हुआ है पहले आप वो देख लीजिए, ठीक है। मैं काम करता हूँ इसको मिटा देता हूँ। देखिए आप इसको ध्यान से देखिए, यहाँ पर आपको जो चीज़ें दे रखी है पहले आप उसका फ़ायदा उठाइए। यहाँ पर आपको कुछ कोऑर्डिनेट दिए हुए हैं, पहले आप उन कोऑर्डिनेट को से रख लीजिए। देखिए यहाँ पर क्या है, ये है आपका, देखिए ये है minus three comma zero, okay, और फिर ये है आपका थ्री कॉमा ज़ीरो, ठीक है, और ये है आपका ज़ीरो कॉमा थ्री, ठीक हो गया। अब आप इसको ज़रा ध्यान से देखिए, तो अगर मैं एक काम करता हूँ, मैं इसको स्लोप मेथड से करने का प्रयास करता हूँ। अगर स्लोप मेथड से हो जाएगा तो बहुत अच्छा है, ठीक है ना। स्लोप मेथड का मैं प्रयोग करता हूँ कि भाई किस तरीके से आप इसका स्लोप निकाल सकते हैं। आपको स्लोप निकालना आता है ना, जैसे अगर आपको दो कोऑर्डिनेट दिए हुए हो तो आप उनका स्लोप को आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। तो देखिए कैसे निकालेंगे, मैं एक काम करता हूँ इसका स्लोप निकालता हूँ, पहले इसका निकालता हूँ फिर इसका निकालता हूँ, ठीक है। तो देखिए आप इसका स्लोप ज़रा निकाल के देखिए क्या होता है स्लोप का फॉर्मूला।
यहाँ पर m बराबर क्या होता है दोस्तों, y two minus y one upon x two minus x one, ठीक है ना। तो आप इसको अगर निकालेंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों थ्री माइनस ज़ीरो अपॉन, ये हो जाएगा three minus zero upon zero minus minus three, यानी प्लस थ्री हो जाएगा। तो इसका स्लोप तो आ जाएगा वन, ठीक है। इसी तरह से अगर आप दूसरे का निकालें, इसको एम वन मान लेते हैं, इस तरह से आप इन दोनों का स्लोप निकालें। देखिए अगर आप इसका स्लोप निकालेंगे तो इसका स्लोप आ जाएगा दोस्तों, ये आ जाएगा एम टू बराबर, ये भी कितना होता है y two minus y one, यानी कितना हो जाएगा ज़ीरो माइनस थ्री अपॉन कितना हो जाएगा three minus zero, so that is minus one, ठीक हो गया, ठीक। तो आप अगर आप इसको ध्यान से देखिए, अगर आप इसको ध्यान से देखें तो ये आपके दोनों का जो प्रोडक्ट है M one into M two है दोस्तों, वो कितना है माइनस वन है। M one into M two अगर माइनस वन आता है तो ये क्या इंडिकेट करता है कि आपकी जो दोनों लाइन है स्ट्रेट लाइन, वो आपकी क्या है नाइन्टी डिग्री पर है, है ना। अगर एम वन बराबर एम टू हो जाए तो क्या होता है, पैरेलल होता है, यानी दोनों के स्लोप अगर इक्वल है तो दोनों लाइन क्या होती है, पैरेलल होती हैं। लेकिन अगर M one into M two बराबर माइनस वन आता है तो इसका मतलब ये जो दोनों लाइनें हैं, ये दोनों लाइनें आपस में क्या है, परपेंडिकुलर है। तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, इसका मतलब ये है कि इस ट्रायंगल में ये नाइन्टी डिग्री है, क्योंकि ये लाइन और ये लाइन आपस में क्या है आपकी परपेंडिकुलर है, ठीक है ना। तो ये एंगल अगर 90 डिग्री है तो आपका राइट एंगल ट्रायंगल आ गया। अब मैंने आपको अभी बताया कि राइट एंगल ट्रायंगल में जो ये वाला पॉइंट होता है यही दोस्तों क्या होता है, जहाँ पर 90 डिग्री होता है यही आपका दोस्तों क्या होता है, ऑर्थो सेंटर होता है। तो ये आपका जीरो से लेकर थ्री आपका क्या है, ऑर्थो सेंटर, यानी जीरो कॉमा थ्री इसके कोऑर्डिनेट है, ठीक। तो इस तरीके से दोस्तों हम इन क्वेश्चंस को करते हैं, स्मार्टली आप इन क्वेश्चंस को इस तरीके से करेंगे। तो इसका राइट ऑप्शन कितना है दोस्तों, जीरो कॉमा थ्री। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वृत्त x square plus y square बराबर ट्वेंटी फाइव के अंतर्गत त्रिभुज पी क्यू आर स्थित है। यदि बिंदु क्यू और आर के निर्देशांक क्रमशः तीन कॉमा चार तथा माइनस चार कॉमा तीन है तो एंगल क्यू पी आर बराबर है। The triangle P Q R is inscribed in a circle x square plus y square is equal to twenty five. If Q and R have coordinates three comma four and minus four comma three respectively, then angle Q P R is equals to. देखिए अच्छा क्वेश्चन है, फिर से आप एक काम करिए, आप भी इसको दोबारा से ड्रॉ करिए। देखिए आपके सामने है एक सर्किल, सर्किल की इक्वेशन आपको क्या दे रखी है भाई, x square plus y square बराबर है ट्वेंटी फाइव। इसका मतलब आपकी एक ऐसा सर्किल है जिसके आपके सेंटर हैं ओरिजिन पर और इसकी रेडियस कितनी है, फाइव है। तो ये आपका दोस्तों कितना हो जाएगा फाइव कॉमा ज़ीरो और ये आपका कितना हो जाएगा माइनस फाइव कॉमा ज़ीरो, ठीक है। अब आप एक काम करिए, सर्किल को ड्रॉ कर दीजिए, मैं सर्किल को ड्रॉ कर देता हूँ, ठीक है, थोड़ा इस तरीके से मैंने ड्रॉ कर दिया, ठीक। अब आपसे देखिए, अब आपसे क्या कह रहा है भाई, देखिए निर्देशांक पी क्यू आर के, देखिए जिसके जैसे दे रखे आप कर दो, यहाँ पर कहीं पर होगा, देखिए थ्री कॉमा फोर यहाँ कहीं पर होगा फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ठीक है। और आपसे क्या कह रहा है, दूसरा है कितना minus four comma three, minus four comma three आपका यहाँ कहीं पर होगा सेकंड क्वाड्रेंट में, ठीक हो गया, माइनस फोर कॉमा थ्री, ठीक। अब चलो एक काम करते हैं, Q यहाँ, ये आपका कितना है, ये आपको दे रखा है Q, और ये दे रखा है आर। तो चलो अब एक काम करते हैं, इसको ज्वाइन कर लेते हैं। ये आपका पी हो गया, ठीक। तो ये आपका कहीं पर होगा, ठीक। तो एक ट्रायंगल है जो कि एक स्क्राइब्ड है इन अ सर्किल, आपको दे रखा है कि इस सर्किल के अंदर स्क्राइब्ड है, ठीक। तो अब आपको क्या करना है, इस P के कोऑर्डिनेट को फाइंड आउट करना है, सॉरी इसको आपने क्यू पी आर निकालना है, यानी कि आपने ये एंगल निकालना है, ये एंगल कितना होगा, ठीक हो गया। चलो ये तो आपका सेंटर है ओरिजिन। अब आप ये तो पता ही होगा कि भाई इसकी वैल्यू कितनी होती है, जीरो कॉमा जीरो होती है, ठीक। एक काम करता हूँ, ये थोड़ा घिसड़ पिसड़ हो गया, मैं थोड़ा बड़ा बनाता हूँ इस फिगर को, ठीक है। तो एक काम करते हैं, थोड़ा नीचे चलते हैं, नीचे चलते हैं, यहाँ पर बनाते हैं थोड़ा बड़ा सा फिगर, अच्छे से समझ में आ जाए जिससे, ठीक है। ये आपका है triangle five comma zero minus five comma zero, ठीक है भाई। इस ट्रायंगल को बना देते हैं, सॉरी इस सर्किल को बना देते हैं। और यहाँ पर, यहाँ पर आपके कोऑर्डिनेट आए थे, चलो उसको एक बार देख लेते हैं क्या क्या कोऑर्डिनेट थे। ये थे आपके थ्री कॉमा फोर, ठीक है भाई। और ये आपका कितना है, minus four comma three, minus four comma three, है ना। इसके अलावा हमने ये तो हमने मान लिया, इनको ज्वाइन कर लिया, ये हमने क्यू माना है और इसको मैंने क्या मान लिया, आर मान लिया, ठीक है। इसको मैं मान लेता हूँ पी। तो इस तरीके से मैं इनको क्या कर लेता हूँ, ज्वाइन कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पे मैं इसको ज्वाइन कर लूँगा और इसको ज्वाइन कर लूँगा, ठीक है। तो यानी आपको ये एंगल निकालना है, समझ में आ गया। अब ये आपका कितना ओरिजिन है, जीरो कॉमा जीरो मान लेते हैं, ठीक। चलिए अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा फिर से थोड़ा सा इम्प्रोवाइजेशन। अब इम्प्रोवाइजेशन क्या करेंगे, अब आपको ये निकालना है एंगल। देखिए वैसे निकालेंगे तो काफ़ी टिपिकल पड़ेगा। मैं एक काम करता हूँ, देखिए अगर मैं सेंटर का, सेंटर को कितना एंगल ये प्रोजेक्ट कर रहा है, अगर मैं ये निकाल दूँ तो इसकी मदद से मैं क्या कर सकता हूँ, आपका जो सरकमफ्रेंस पे जितना एंगल बना रहा है वो निकाल सकता हूँ। तो देखिए सेंटर के जो कोऑर्डिनेट है वो तो कितने ओरिजिन के आपके जीरो जीरो। तो मैं एक काम करता हूँ, पहले मैं इसका स्लोप निकालता हूँ एम वन, और फिर मैं क्या करता हूँ दूसरे वाले का स्लोप निकालता हूँ एम टू, ठीक है, यानी इसको एम टू निकालता हूँ। दोनों के स्लोप निकाल के देखता हूँ, देखता हूँ क्या मुझे रिजल्ट मिलता है। अगर स्लोप से काम हो गया तो भाई ठीक है, नहीं तो फिर कोई और मेथड अपनाएंगे, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पर अगर मैं स्लोप को निकालूँ तो क्या हो जाएगा, अगर आप स्लोप निकालेंगे, अभी मैंने आपको बताया था स्लोप एम वन बराबर क्या होता है दोस्तों, y two minus y one upon x two minus x one, यानी कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा ज़ीरो और ये आपका है zero minus three divided by zero minus minus का कितना हो जाएगा प्लस फोर, तो ये तो आ गया आपका माइनस थ्री बाई फोर, ठीक है।
अब इसके बाद देखिए, अब आप एम टू निकालिए, एम टू निकालिए, एम टू कितना आता है, एम टू आपका फिर से देखिए कोऑर्डिनेट है ज़ीरो कॉमा ज़ीरो थ्री, मतलब ये हो जाएगा zero minus four upon zero minus three, ठीक है भाई, यानी minus four upon three, zero minus four upon zero minus three, यानी कितना हो गया प्लस फोर बाई थ्री हो गया, ठीक है ना। तो अब आप देखिए फिर से वही रिलेशन आ गया, यानी M one into M two बराबर आ गया माइनस वन, देख सकते हैं आप दोनों को प्रोडक्ट करिए माइनस वन आ रहा। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब सीधा सा है दोस्तों कि ये जो एंगल यहाँ पर सेंटर पे इंपोज कर रहे हैं वो कितना डिग्री कर रहे हैं, 90 डिग्री, ठीक है। अब आपके देखिए ये आपकी कॉर्ड, ये आपकी क्या है दोस्तों, ये आपकी एक, जैसे आप इसको क्या बोलते हैं, चाप, ठीक है, और ये आपकी जो, एक सेकेंड, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको मैंने पहले ही बोला ये आपका एक चाप है, ये आपकी कॉर्ड है। तो देखिए दोस्तों ये आपकी चाप या कॉर्ड ये आपका सेंटर पे 90 डिग्री एंगल इंपोज कर रही है। अगर ये सेंटर पे 90 डिग्री इंपोज कर रही है तो यही कॉर्ड या फिर यही चाप आपका सरकमफ्रेंस पे कितना करेगा, 45। रूल आपको पता है, टेंथ में आपने पढ़ा होगा, ठीक है ना। कहने का मतलब ये होता है कि जितना कोई आपकी कॉर्ड, ठीक है, किसी सर्किल में अगर आपकी कोई कॉर्ड है या आपका कोई चाप है, जितना वो एंगल, जैसे सपोज करो ये ए बी आपकी कॉर्ड है, ये सेंटर पे जितना एंगल इम्पोज करती है उसका बिल्कुल जस्ट हाफ सरकमफ्रेंस पर इम्पोज करती है, या फिर जितना सरकमफ्रेंस पे इम्पोज करती है उसका डबल सेंटर पे इम्पोज करती है। तो इस तरीके से देखा जाए तो 45 डिग्री उसका राइट आंसर है दोस्तों। तो यहाँ पर ये एंगल इस तरीके से आपने इस क्वेश्चन को करना है। तो यहाँ पर ये जो एंगल है वो कितना आ जाएगा, 45 डिग्री आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन दोस्तों, यदि सरल रेखा A x plus B y plus C बराबर जीरो वक्र एक्स वाई बराबर वन पर अभिलंब है, यानी कि स्ट्रेट लाइन जो है normal to the curve X Y बराबर वन, देन आपको बताना है कि क्या रिलेशन होना चाहिए। देखिए दोस्तों फिर से वही है कि आप इसलिए आप इसमें क्या निकालेंगे, स्लोप निकालेंगे। तो पहले आप काम करिए स्लोप, स्लोप बराबर क्या होता है आपको पता है, वाई बराबर क्या होता है, एम एक्स प्लस सी। इस तरह से भी आप स्लोप निकालते हैं। तो देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, देखिए बी वाई बराबर हो जाएगा minus A x minus C, तो वाई बराबर हो जाएगा minus A upon B x minus C upon B, ठीक है ना। तो इसका स्लोप तो कितना आ गया, इसका स्लोप तो आ गया माइनस ए अपॉन बी, ठीक है ना। तो पहले वाले का तो स्लोप आ गया भाई माइनस ए अपॉन बी। अब निकालना है दूसरे वाले का। अब दूसरे वाले का कैसे निकालें, आपसे कह रहा है भाई एक्स वाई बराबर वन है, तो मैंने आपको स्लोप निकालने का दूसरा तरीका क्या बताया था, आप इसको क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट कर देंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो देखिए अगर आप इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा भाई, एक्स से d y by d x plus y is equals to zero, ठीक है ना। तो भाई d y by d x is equals to कितना आ जाएगा, माइनस वाई अपॉन एक्स, यानी कि दूसरा स्लोप आपका कितना आ गया एम टू, ठीक है। अब आपसे ये कह रहा है भाई साफ साफ कि ये दोनों के दोनों आपस में क्या है, परपेंडिकुलर है, ठीक है ना। अगर ये दोनों के दोनों परपेंडिकुलर हैं तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस वन के बराबर आना चाहिए, ठीक है। तो अगर इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस वन के बराबर आएगा तो क्या हो जाएगा, यानी कि M one into M two must be equal to होना चाहिए minus one. So it simply means that कि आपका जो ये minus a upon b, minus a upon b into minus y upon x should be equal to minus one, ठीक है। तो देखिए होगा क्या, ये हो जाएगा a y is equal to हो जाएगा minus of b x. Now it is clear from here कि भाई a y plus b x बराबर zero, it simply means that कि जो ए और बी हैं इनके साइन आपस में एक दूसरे से अलग है, यानी कि दोनों विपरीत चिन्ह के हैं, यानी कि A and B are of opposite signs. तो ये इसका राइट आंसर है। तो इस तरीके से देखें तो इसका राइट आंसर क्या निकल के आएगा दोस्तों, सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है the line L x plus M y plus N बराबर zero, M x plus N y plus one बराबर zero, N x plus L y plus M बराबर zero, not all equal are concurrent if. देखिए आपको बताना है कि कॉन्करेंट कब होंगी, आपको कंडीशन बतानी है। देखिए दोस्तों अगर तीन लाइनें वो कॉन्करेंट कब होती हैं, जब वो एक ही पॉइंट से गुजरती हैं, यानी एक ही पॉइंट पर वो इंटरसेक्ट करती हैं। तो एक पॉइंट पर अगर इंटरसेक्ट करेंगे तो लाइन क्या कहलाती है, कॉन्करेंट कहलाती है। तो देखिए सपोज करो आपके पास अगर तीन लाइनें हैं, A one x plus B one y plus C one बराबर zero, A two x plus B two y plus C two बराबर ज़ीरो और A three x plus B three y plus C three बराबर ज़ीरो। तो आप इस फॉर्मूले को याद में रखेंगे, ठीक है ना। फॉर्मूला क्या है मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। फॉर्मूला है दोस्तों ये है A one B one C one, A two B two C two और A three B three C three बराबर होता है ज़ीरो। ये फॉर्मूला आपने ध्यान में रखना है, ठीक है ना। अब इसी फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे हम ऊपर। देखिए यहाँ पर आपको क्या कह रखा है कि तीन लाइन कॉन्करेंट है, L x plus M y plus N बराबर zero, M x plus N y plus one बराबर zero, N x plus L y plus M बराबर ज़ीरो। तो आपको कंडीशन बतानी है कॉन्करेंसी की, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, L M N M N L और फिर इसके बाद होगा एन एल एम, ये आपको दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर से अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा, देखिए एल एम एन फिर एम एन एल, ठीक है, और फिर होगा एन एल एम, ठीक है। वहाँ पर जो ऊपर वन दे रखा है वो मेरे हिसाब से वो एल होना चाहिए, ठीक है, वो वन नहीं होगा, वो एल ही होगा, तभी जाके दोस्तों ये प्रूफ हो पाएगा, हो पाएगा, अदरवाइज नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो इस टाइप से हम इसको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। देखिए क्या हो जाएगा, आप डिटरमिनेंट को खोलिए, ये हो जाएगा एल इंटू कितना हो जाएगा M L M N minus L square, फिर होता है माइनस, फिर ये और ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये हो जाएगा M square minus N L and then plus N, इसके बाद ये और ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये हो जाएगा M L minus N square, ठीक है। अब इसके बाद आगे का स्टेप देखिए, ये हो जाएगा M N L minus L cube बराबर क्या है दोस्तों, ये ज़ीरो है, ठीक है। फिर ये हो जाएगा minus M cube plus L M N, ठीक, plus L M N minus N cube बराबर ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ पर से क्या कंडीशन आएगी, यहाँ पर से कंडीशन ये आएगी दोस्तों, L cube plus M cube plus N cube बराबर आएगा थ्री एल एम एन। देख रहे हैं, तो ये कंडीशन आपको कुछ याद दिलाती है दोस्तों। ये कंडीशन है आपकी, देखिए आपको शायद फॉर्मूला याद हो तो फॉर्मूला ये होता है, फॉर्मूला ये होता है आपका A plus B plus C into A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A बराबर होता है A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, ठीक है भाई। तो आपसे साफ साफ कह रखा है कि भाई L cube plus M cube plus N cube बराबर थ्री, अगर ये दोनों बराबर हो जाएं तो it simply means that ये वाला टर्म क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। अगर ये टर्म ज़ीरो हो जाए तो ये वाला टर्म आपका क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। यानी कि इस कॉन्सेप्ट से हमें पता लगता है कि a plus B plus C बराबर ज़ीरो, अगर ये दोनों यानी कि इन दोनों का डिफरेंस ज़ीरो हो जाए, यानी कि ये पार्ट इसके बराबर हो जाए, ठीक है ना। तो इसी तरह से L plus M plus N बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, ज़ीरो हो जाएगा। ये इसका कंडीशन है, ठीक। तो इस तरह से देखा जाए तो राइट आंसर कितना होगा दोस्तों, जो आपको दिया हुआ है डी वाला ऑप्शन बिल्कुल राइट है। इसके बाद अगला question, the polar equation R बराबर ए सेक थीटा रिप्रेजेंट, आर बराबर है ए सेक थीटा, ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए आर बराबर ए सेक थीटा है तो अगर मैं सेक थीटा को इधर ले आऊँ तो ये हो जाएगा वन अपॉन सेक थीटा बराबर ए, तो ये हो जाएगा आर कॉस थीटा, ठीक है ना। अभी मैंने आपको बताया था कि जो आर कॉस थीटा होता है वो एक्स होता है, है ना, तो एक्स बराबर ए। अब बताइए एक्स बराबर ए क्या होती है दोस्तों, ये होती है लाइन, ठीक है ना, जो लाइन होती है जो कि पैरेलल होती है वाई एक्सिस के, ठीक है ना। अगर ये ए है तो ये दोस्तों किसकी लाइन है, एक्स बराबर ए की लाइन है, ठीक है ना। अब आपको मैं बता दूं कि किस तरीके से जो पोलर कोऑर्डिनेट हैं वो इसके बराबर होते हैं। देखिए सपोज करो ये आपका, ये आपका एक्स है दोस्तों और ये आपका कितना है, वाई है, तो ये कोऑर्डिनेट आपका कितना होगा, एक्स कॉमा वाई, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम इसको ज्वाइन करते हैं। लेट सपोज करो ये एंगल कितना बनाता है, थीटा बनाता है, ठीक, और ये आपका कितना आर है, ठीक। तो अब आप बताइए एक्स बराबर आपका कितना हो जाएगा, एक्स बराबर कितना हो जाएगा आर कॉस थीटा, और वाई बराबर कितना हो जाएगा आर साइन थीटा, ठीक है। एंड ऑफकोर्स आर बराबर कितना होगा, under root of x square plus y square, जो कि यहाँ पर होगा ही राइट एंगल ट्रायंगल से, ठीक। तो इस तरीके से हम इसको निकालते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन दोस्तों, the angle between the pair of lines, यानी आपको दो पेयर ऑफ लाइन के बीच का एंगल निकालना है। क्या करिए, इनके स्लोप निकाल लीजिए, स्लोप से इनके एंगल पता लग जाएंगे। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया स्लोप क्या होता है, माइनस ए अपॉन बी। तो आप बताइए माइनस ए अपॉन बी से यहाँ का स्लोप कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा फोर अपॉन टू, यानी ये हो जाएगा टू, ठीक है भाई। ए एक्स ध्यान रखो, A x plus B y plus c बराबर जीरो में स्लोप आपका कितना होता है, माइनस ए अपॉन बी होता है, ये आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। अब आप कंपेयर कर लो, देखिए माइनस ए कितना हो जाएगा, माइनस फोर, माइनस माइनस का फोर प्लस फोर हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से एम टू भी निकाल लेंगे, एम टू भी कितना हो जाएगा, माइनस ए अपॉन बी, यानी कितना कितना हो जाएगा, माइनस थ्री अपॉन वन, ठीक है। तो minus three upon one, it simply means that minus three, ठीक है। तो ये दोनों के स्लोप आ गए। अब आपको फॉर्मूला पता है, फॉर्मूला ये होता है स्लोप का, स्लोप का फॉर्मूला मतलब दो, दो पेयर ऑफ लाइन के बीच में अगर आपने फॉर्मूला निकालना है या पेयर ऑफ लाइन के बीच में आपने फॉर्मूला निकालना है तो आप कैसे निकालते हैं, टेन थीटा बराबर होता है M two minus M one upon one plus M one M two, इस तरीके से आप निकालते हैं, ठीक है। तो आप कैसे निकालेंगे, बस अब आप इसको सॉल्व कर दीजिए, सॉल्व करो, tan theta is equals to हो जाएगा, देखिए एम टू की वैल्यू कितनी है, माइनस थ्री माइनस टू, ठीक हो गया। तो यहाँ पर हो जाएगा minus three minus two upon one plus minus three into two, यही है, है ना। तो यहाँ पर से tan theta is equals to हो जाएगा दोस्तों minus five upon minus six plus one minus five, यानी कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो थीटा बराबर कितना आ गया दोस्तों, फोर्टी फाइव, यानी कि पाई बाई फोर। तो पाई बाई फोर आपका राइट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन दोस्तों, इफ डेल्टा बराबर है ए एच जी और ये आपको डिटरमिनेंट दे रखा है, बहुत इंपॉर्टेंट है डेल्टा की वैल्यू, आप इसको हमेशा ध्यान में रखेंगे, इस डिटरमिनेंट को याद कर लेना। The condition of parallel line is, आपको बताना है कंडीशन क्या होगी पैरेलल लाइन की, ठीक है ना। पेयर ऑफ लाइंस वाले क्वेश्चन दोस्तों शुरू हो गए हैं, आप इसमें हमेशा ध्यान में रखना, ये फॉर्मूला जो मैं आपके सामने लिख रहा हूँ इस फॉर्मूले को हमेशा ध्यान रखना, ये इस तरीके से निकलता है। पैरेलल लाइन्स के बीच का हम एंगल इस तरह से निकालते हैं, twice of H square minus A B upon ये होता है ए प्लस बी, ठीक है ना। अब ये एच और ए बी क्या है, देखिए अगर मैं इक्वेशन लिखूं पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की, या फिर एक मैं जनरल इक्वेशन लिखूँ तो जनरल इक्वेशन दोस्तों ये होती है। आप इसको हमेशा ध्यान में रखेंगे, A x square plus B y square plus two h x y plus two g x plus two f y plus c बराबर सी। ये होती है दोस्तों जनरल सेकंड डिग्री इक्वेशन जिसमें दो वेरिएबल होते हैं, इसको आपने ध्यान में रखना है, ठीक है ना। अब इसी से ही दोस्तों क्या होते हैं, पैराबोला बनते हैं, सर्किल बनते हैं, हाइपरबोला बनती है, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन बनते हैं। तो यहाँ पर से यही फॉर्मूला निकल के आता है। अब अलग अलग कंडीशन होती है, इनको हमने ध्यान में रखना होता है, लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो फॉर्मूला है वो ये ऊपर वाला है जो मैंने आपके सामने लिखा है, ठीक है। पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन बहुत इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन, और इससे बहुत क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पर आपने क्या देखना है कि भाई अगर पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है, यानी कि अगर वो पैरेलल है तो उनके बीच का एंगल कितना हो जाएगा, ऑफकोर्स ज़ीरो हो जाएगा। अगर उनके बीच का अगर एंगल ज़ीरो हो जाएगा तो यानी कि टेन ज़ीरो बराबर कितना हो जाएगा, ज़ीरो। तो यानी ये वाला पार्ट ज़ीरो हो जाएगा। ये वाला पार्ट ज़ीरो कब होगा, जब ऊपर वाला पार्ट ज़ीरो होगा, और ऊपर वाला पार्ट ज़ीरो होने के लिए ये वाले पार्ट को क्या होना पड़ेगा, ज़ीरो होना पड़ेगा। यानी h square minus a b should be equals to zero. तो अगर h square minus a b equals to zero है तो भाई एच स्क्वायर बराबर क्या होना चाहिए, ए बी होना चाहिए। ये पॉइंट आप ध्यान में रखेंगे। इसके अलावा एक और पॉइंट यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि अगर सपोज करो दोनों लाइनें अगर आपकी परपेंडिकुलर है, यानी पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन आपकी परपेंडिकुलर है, कब परपेंडिकुलर होंगी, जब a प्लस बी बराबर ज़ीरो होगा। तो अगर a प्लस बी बराबर ज़ीरो हो जाता है, कहने का मतलब a प्लस बी बराबर ज़ीरो होने पर ये 90 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि ये आपका क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा। टेन नाइन्टी इनफाइनाइट होता है, तो टेन नाइन्टी यानी कि इनफाइनाइट कब होगा, जब इसका बेस ज़ीरो होगा, तो a प्लस बी बराबर ज़ीरो। तो ये कंडीशन आपको ध्यान में रखनी है। पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन में ए प्लस बी बराबर ज़ीरो में दोनों लाइनें आपस में क्या होती हैं, परपेंडिकुलर होती हैं, और एच स्क्वायर बराबर ए बी में जब ए बी के बराबर हो जाती है तो दोनों लाइनें क्या हो जाती है, पैरेलल हो जाती हैं। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, बिल्कुल याद में रखेंगे इसको, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन दोस्तों, if the equation two x square plus x y minus y square minus eleven x minus five y plus d बराबर zero represent the pair of line, then the value of d is. देखिए पेयर ऑफ लाइन रिप्रेजेंट करने के लिए मैंने आपको पहले ही बताया था, सबसे पहले तो आपको डेल्टा याद होना चाहिए, डेल्टा की वैल्यू ज़ीरो होनी चाहिए और एच स्क्वायर बराबर क्या होना चाहिए, ए बी होना चाहिए। एच स्क्वायर बराबर ए बी तो बाद में आएगा, पहले आप डेल्टा की वैल्यू निकाल के देखिए, ये बराबर ज़ीरो होना चाहिए। तो आप अगर इसको निकाले तो ये दोस्तों ये होता है, आप डेल्टा को ऐसे याद करिए, देखिए कैसे याद करेंगे, ए एच जी, फिर ए एच जी नीचे लिखेंगे, फिर यहाँ पर आएगा बी एफ, फिर यहाँ पर बी एफ और फिर सी, ये बराबर आपका ज़ीरो होना चाहिए, ठीक है ना। तो अब इस कंडीशन को निकालिए। देखिए अगर आप यहाँ से देखें तो अगर आप इस, पहले तो आप इसको लिखिए two x square plus x y minus y square और फिर ये हो जाएगा minus eleven x minus five y plus d बराबर ज़ीरो। पहले तो आप इसको देखिए ध्यान से, तो पहले आप यहाँ से आप कोफिशिएंट निकालिए जो आपको चाहिए। सबसे पहले आप यहाँ से ए बी सी डी जो जो आपको चाहिए वो आप निकालिए। तो यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, आप अगर कंपेयर करेंगे तो देखिए क्या होगा, ये क्या होती है इक्वेशन, मैंने आपको पहले बताई थी, मैं आपको लिख देता हूँ, A x square plus B y square plus two h x y plus two g x plus two f y plus two f y plus c बराबर ज़ीरो। अब आप कंपेयर करिए, देखिए कंपेयर करके यहाँ से निकालिए, यहाँ से ए बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों दो, बी बराबर कितना हो जाएगा माइनस वन, है ना, एच बराबर हो जाएगा वन बाई टू, ठीक है भाई। जी की वैल्यू कितनी है टू जी एक्स, यानी कि ये आपका माइनस इलेवन बाई टू, है ना। और फिर एफ वाई, देखिए एफ की वैल्यू है टू जी एक्स, ये टू एफ वाई की वैल्यू है माइनस फाइव बाई टू, है ना। और फिर इसके बाद डी, डी की वैल्यू एक्चुअली सी है, डी की वैल्यू है सी, सी बराबर है डी। चलिए अब यहाँ पर इसको रखिए, ठीक, इसको यहाँ पर रख देते हैं। देखिए क्या था, मैंने पहले बोला था A H G, A H G, फिर यहाँ पर आएगा one by two, eleven by two, A H G, A H G, ठीक है ना। फिर इसके बाद आएगा बी, फिर यहाँ पर आएगा एफ, फिर यहाँ पर आएगा एफ और फिर आ जाएगा सी, ठीक है। ये बराबर होता है ज़ीरो, ठीक। अब आपने क्या करना है दोस्तों, इसको आपने सॉल्व करके निकालना है, ठीक है। तो दोस्तों ये काफ़ी लंबा होगा सॉल्व करने में, मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूँ कैसे होगा ये। तो दोस्तों अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी डी बराबर फोर्टीन, ठीक है। समय ज़्यादा वेस्ट नहीं करना है, आप इसको सॉल्व करके निकाल लीजिएगा तो यहाँ से डी की वैल्यू आप निकाल लेंगे। I hope कि आप इसको अच्छे से निकाल लेंगे, ठीक है ना, आप इसको खुद करिएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन दोस्तों कि द इक्वेशन ये आपके सामने है where lambda is a real number represent a pair of straight line, ठीक है, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करती है। If theta is angle between the lines then what is cosec square theta equals to. थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन है दोस्तों, इसको हम फटाफट करने का प्रयास करेंगे। जैसे कि मैंने अभी आपको बोला कि डेल्टा बराबर क्या होना चाहिए, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन के लिए जीरो होना चाहिए। तो सबसे पहले आप निकालिए, देखिए वैल्यू क्या क्या है, ए बराबर है वन, ठीक है, अब बी बराबर कितना है दोस्तों, लैम्डा है, ठीक है। मैं डायरेक्टली निकाल रहा हूँ। एच बराबर कितना है दोस्तों, माइनस थ्री बाई टू, आप निकाल के देखिए किस तरह से निकलेगा। इसी तरह से टू जी एक्स होता है तो जी बराबर है three by two, okay, and two F Y is equals to हो जाएगा minus five by two and C बराबर है टू, ठीक हो गया। अब आप इसकी वैल्यू को निकालेंगे तो यहाँ पर से आपने क्या करना है, पिछले वाली की तरह आपने क्या करना है, डिटर्मिनेंट में इसकी वैल्यू को रख देना है। यानी कि आपने ए एच जी, जैसे क्या फॉर्मूला था, ए एच जी, ठीक है, फिर यहाँ पर भी आपका कितना आएगा ए एच जी, फिर यहाँ पर आएगा बी, फिर यहाँ पर आएगा माइनस फाइव बाई टू और फिर यहाँ पर भी माइनस फाइव बाई टू और यहाँ पर टू, ये बराबर आप ज़ीरो रखेंगे, ठीक है। यहाँ से आपने क्या करना है दोस्तों, लैम्डा की वैल्यू को फाइंड आउट करना है, ठीक। यहाँ से जब आप इसकी लैम्डा की वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे तो लैम्डा की वैल्यू दोस्तों निकल कर आएगी दो, ठीक है। मैंने पहले ही सॉल्व कर लिया इसको क्योंकि काफ़ी लेंदी सा क्वेश्चन है और हमें ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। तो लैम्डा की वैल्यू निकल के दो आएगी, आप इसको निकाल के देख लीजिएगा, ठीक है। तो अब अगर आप इसकी वैल्यू अगर दो निकल के आती है तो अब आपको यहाँ से लैम्डा की वैल्यू अगर दो है तो एक्चुअली लैम्डा कितना है, बी है, बी की वैल्यू आपके पास टू आ गई, ठीक। अब आप देखिए मैंने आपको बताया था अभी फॉर्मूला टेन थीटा बराबर कितना होता है, ये होता है under root of twice h square minus a b upon a plus b होता है ना, ठीक है। अब बताइए ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू अभी हमने निकाली थी वन और बी की वैल्यू कितनी है टू, ठीक। तो भाई ए की वैल्यू और इसके अलावा एच की वैल्यू क्या है, एच की वैल्यू भी देख लेते हैं। एच की वैल्यू आपकी कितनी है माइनस थ्री बाई टू, तो ये हो जाएगा आपका three by two, it simply means that nine by four, ठीक है, nine by four minus one into two divided by a plus b, a plus b का मतलब कितना हो गया दोस्तों वन प्लस टू, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व करिए, तो यहाँ पर से अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो ट्वाइस ये हो जाएगा one by four, one by four का स्क्वायर रूट यानी वन बाई टू अपॉन कितना हो गया थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर से दोस्तों ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा वन बाई थ्री, ठीक है भाई। तो टेन थीटा बराबर तो आ गया वन बाई थ्री, भाई टेन थीटा बराबर आ गया वन बाई थ्री। आपको निकालना है कॉसेक थीटा, तो भाई टेन थीटा बराबर वन बाई थ्री, ये वन थ्री है तो ये कितना होगा दोस्तों अंडर रूट टेन, ठीक है। आपको क्या निकालना है कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा क्या होता है, साइन थीटा का बिल्कुल जस्ट उल्टा होता है। अब कॉसेक थीटा साइन थीटा का जब उल्टा होता है तो क्या हो जाएगा रूट टेन इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है कॉसेक स्क्वायर थीटा, तो कॉसेक स्क्वायर थीटा कितना हो जाएगा दोस्तों टेन हो जाएगा, ठीक। इस तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ से देखा जाए दोस्तों राइट ऑप्शन है बिल्कुल टेन। तो इस तरीके से दोस्तों हम इन क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन काफ़ी लेंदी है और उनको करने में काफ़ी समय भी वेस्ट होता है, तो इसलिए हम ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करवा पा रहे हैं, लेकिन कोशिश रहेगी कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करवाए जाएँ। एक वीडियो या दो वीडियो में इनके सारे एमसीक्यू कराना या इंपॉर्टेंट एमसीक्यू कराना पॉसिबल नहीं है, तो इसमें हमारी कई सारी वीडियोज़ आएंगी दोस्तों, उनको आप ध्यान से देखिएगा, तभी जाके इसके कई सारे हम क्वेश्चन कर पाएंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, till then take care and good bye.